Hey guys, welcome back to my channel Deepika style और मैं हूं दीपिका। कैसे हैं आप सभी लोग? I hope सब ठीक होंगे। तो आज जो मैं रेसिपी लेके आई हूं वो है ये Dahi louki, जो कि खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है और बच्चों को भी बहुत पसंद आती है ये सब्ज़ी। अगर नॉर्मल तरीके से हम लौकी नहीं खाते तो आप दही के साथ मिक्स करके बनाइए, उसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। तो I hope आपके लिए ये वीडियो हेल्पफुल रहे। तो वीडियो एंड तक ज़रूर देखना कि किस तरीके से मैंने ये Dahi louki बनाई हुई है। तो चलिए फिर वीडियो को शुरू करते हैं और रेसिपी देखते हैं कि किस तरीके से मैंने Dahi louki बनाया है। अगर मेरे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि जब भी मैं न्यू वीडियो अपलोड करूं तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिले।
तो Dahi louki बनाने के लिए सबसे पहले तो हमें लौकी लेना है। तो लौकी मैंने यहाँ पे ली है और उसको कुछ इस तरीके से लंबे लंबे पीसेस में ऐसे कट किया है। आप किसी भी शेप में कर सकते हैं, ऐसा ज़रूरी नहीं है कि जैसा मैंने किया वैसे ही करना है। इसको मैंने अच्छे से वॉश कर लिया है और ऐसे काट लिया है। तो सबसे पहले हम लौकी को ऑयल में फ्राई कर लेंगे। आप चाहे तो डीप फ्राई भी कर सकते हैं या तो थोड़ा सा तेल डाल के उसको रोस्ट भी कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे डीप फ्राई नहीं करूँगी। तो यहाँ पे मैंने गैस पे कढ़ाई चढ़ाई है और दो चम्मच ऑयल का यूज़ किया है और लौकी को हम इसमें हल्का सा रोस्ट करेंगे। तो यहाँ पे मैं लौकी डाल देती हूँ और उसको फ्राई कर लेते हैं। डीप फ्राई करने से थोड़ा सा ज़्यादा ऑयली हो जाता है, इसलिए डीप फ्राई करना मैं प्रेफर नहीं करूँगी, इसलिए मैं ऐसे कर रही हूँ। तो पहले हम इसको लौकी को सॉफ्ट हो जाने तक इसको अच्छे से भून लेते हैं। तो जब तक लौकी फ्राई होती है तब तक हम बाकी की तैयारियां देख लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने कुछ सामग्री ली है जो हम Dahi louki बनाने में यूज़ करने वाले हैं। तो सबसे पहले तो यहाँ पे मैंने दही लिया है। तो यहाँ पे ये रूम टेम्परेचर का दही है, फ्रिज से निकला हुआ दही नहीं लेना है, ये रूम टेम्परेचर पर रखा हुआ दही हमें लेना है। तो यहाँ पे ये एक कटोरी दही लिया है मैंने। नेक्स्ट मैंने यहाँ पे एक मीडियम साइज़ का प्याज है उसको लिया है और बारीक बारीक चॉप कर लिया है। प्याज स्किप भी कर सकते हैं, ज़रूरी नहीं है डालना है। नेक्स्ट मैंने यहाँ पे दो से तीन हरी मिर्च है उनको भी बारीक चॉप कर लिया है। नेक्स्ट यहाँ पे लिया है मैंने कुछ साबुत मसाले, तेज पत्ता है, बड़ी इलायची है, दालचीनी है। आपके पास जो भी अवेलेबल है आप वो डाल सकते हैं, अदरवाइज़ स्किप कर सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे है एक चम्मच जीरा। नेक्स्ट यहाँ पे नमक है, तो नमक आप टेस्ट के अकॉर्डिंग लीजिएगा। नेक्स्ट यहाँ पे रिफाइंड ऑयल लिया है मैंने और यहाँ पे अदरक लहसुन का पेस्ट है, तो आप रेडीमेड पेस्ट भी यूज़ कर सकते हैं। और नेक्स्ट यहाँ पे ली है मैंने एक चुटकी हींग।
और नेक्स्ट यहाँ पे कुछ हमने लिए हैं ड्राई मसाले, जैसे यहाँ पे है ये धनिया पाउडर है एक चम्मच, आधा चम्मच है हल्दी पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर और आधा चम्मच गरम मसाला पाउडर। तो गरम मसाला पाउडर भी आप स्किप कर सकते हैं अगर आप नहीं खाते हैं। तो चलिए फिर बनाना शुरू करते हैं Dahi louki.
और नेक्स्ट मैंने यहाँ पे एक मीडियम साइज़ का टमाटर भी लिया है चॉप करके।
तो गैस पे मैंने कढ़ाई चढ़ा दी है और जो ऑयल लिया था उसको डाल दिया है। ऑयल गर्म हो चुका है और यहाँ पे मैंने कुछ जो साबुत मसाले लिए थे उनको भी ऐड कर दिया है। तो इनको पहले हम रोस्ट कर लेते हैं थोड़ा सा। Then इसके बाद हमने जो यहाँ पे हींग ली थी हम उसको ऐड कर देंगे। हींग डालने से बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है सब्जी में। और इसके बाद हम डालते हैं जो हमने जीरा लिया था एक चम्मच, उसको डाल देते हैं और जीरे को भी थोड़ा सा गोल्डन ब्राउन कर लेते हैं ताकि इसका टेस्ट अच्छा आए। तो जीरा भी हमारा भुन चुका है। अब हम इसमें डाल देंगे हरी मिर्च। तो हरी मिर्च आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ले सकते हैं कि आपको कितना तीखा खाना पसंद है। नेक्स्ट यहाँ पे मैं डाल रही हूँ अदरक लहसुन का पेस्ट। तो ये आप रेडीमेड भी यूज़ कर सकते हैं, मैंने कद्दूकस करके लिया है। इन चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स करेंगे और थोड़ा सा भून लेते हैं इनको ताकि कच्चापन हट जाए इनका। तो यहाँ पे सारी चीज़ें अच्छे से भुन चुकी हैं, ये आप देखिए। अब हम इसमें नेक्स्ट डालेंगे प्याज, जो प्याज ली थी हमने। प्याज आप स्किप कर सकते हैं अगर नहीं खाते हैं, बिल्कुल ऑप्शनल है प्याज। तो इसको हम अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने तक भून लेते हैं प्याज को। तो प्याज भी अच्छे से भुन चुकी है। अब हम इसमें डालेंगे ये टमाटर जो चॉप करके रखे हुए थे, उनको डाल देते हैं और मिक्स कर देंगे। और साथ ही साथ हम इसमें नमक भी ऐड कर देंगे ताकि नमक डालने से अच्छे से गल जाते हैं टमाटर, जल्दी पक जाते हैं मीन्स। तो यहाँ पे मैं नमक ऐड कर देती हूँ और अच्छे से मिला लेते हैं और इसको सॉफ्ट होने तक, टमाटर गलने तक हम इसको पका लेते हैं।
तो यहाँ पे हम लौकी भी चेक कर लेते हैं। लौकी को हम फ्राई कर रहे थे तो ये देखिए ऑलमोस्ट हो चुकी है लौकी, सॉफ्ट हो चुकी है। तो हम पहले एक चम्मच की मदद से इसको चेक कर लेते हैं कि हुई है कि नहीं। तो ये देखिए सॉफ्ट हो चुकी है लौकी। तो अब हम गैस की फ्लेम को बंद कर देते हैं और इसको एक प्लेट में निकाल लेते हैं। तो यहाँ पर टमाटर भी ऑलमोस्ट गल चुके हैं, ये देखिए बहुत अच्छी तरह से सॉफ्ट हो चुके हैं। तो अब हम इसमें जो ड्राई मसाले लिए थे उन सभी मसालों को हम इसमें ऐड कर देते हैं और अच्छे से हम इसको मिक्स कर देते हैं मसाले को। मसाले को मिक्स करने के बाद हम इसको एक से दो मिनट के लिए अगेन हम अच्छे से भून लेते हैं ताकि मसाला भी अच्छे से भुन जाए। तो यहाँ पे मिक्स हो चुका है मसाला, तो अब हम इसको अच्छे से भून लेते हैं पहले।
तो चेक कर लेते हैं अब हम, मसाला हो चुका होगा। तो ये देखिए मसाला अच्छे से भुन चुका है। एक से दो मिनट होने के बाद हम इसको चेक कर रहे हैं। तो अब हमने जो लौकी फ्राई करके रखी हुई थी हम उसको इसमें ऐड कर देते हैं। तो लौकी भी काफ़ी सॉफ्ट हो चुकी है फ्राई करने के बाद। आप डीप फ्राई भी कर सकते हैं या तो थोड़ा सा इसको रोस्ट भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने डीप फ्राई नहीं किया है। तो लौकी को भी हम मसाले में अच्छे से मिक्स कर देते हैं। और लौकी डालने के बाद हम कम से कम इसको लीड से ढक देते हैं और पाँच मिनट के लिए अच्छे से भाप में इसको पका लेते हैं। तो पाँच मिनट हो चुके हैं, अब हम चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए बहुत ही बढ़िया तरीके से मसाले में कोटिंग हो चुकी है लौकी की। तो लौकी भी हमारी बनकर तैयार हो चुकी है और ज़्यादा सॉफ्ट हो चुकी है ये। तो अब हम गैस की फ्लेम को बंद कर देते हैं और लौकी को थोड़ा सा ठंडा कर लेते हैं, क्योंकि हमें दही का यूज़ करना है। हम Dahi louki बना रहे हैं तो हम गरम सब्जी में दही का यूज़ नहीं करेंगे। तो लौकी को पहले हम ठंडा कर लेते हैं। तो ये देखिए लौकी ठंडी हो चुकी है। दो से तीन मिनट के लिए हमने इसको रख दिया था ठंडा होने के लिए। अब हम इसमें दही ऐड कर देते हैं और दही ऐड करने के बाद हम इसको अच्छे से पहले मिला लेंगे। तो यहाँ पे मैंने दही को लौकी में अच्छे से मिला लिया है। तो मिलाने के बाद हम गैस की फ्लेम को ऑन कर देते हैं और एक मिनट के लिए हम इसको फिर से भाप में पका लेते हैं। तो एक मिनट हो चुका है, अब हम चेक कर लेते हैं। ये देखिए लौकी की सब्जी बनकर एकदम तैयार है, Dahi louki बनकर रेडी हो चुकी है। ये देखिए पहले हम इसको अच्छे से मिक्स कर देते हैं, फिर इसके बाद हम इसको एक सर्विंग बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे सर्व करने के लिए। तो गर्मा गर्म Dahi louki बनकर एकदम तैयार है। एक चीज़ हम इसमें और ऐड करेंगे, तो इसमें हम ऊपर से धनिया पत्ती ऐड करेंगे गार्निशिंग के लिए, जो कि बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है और स्वाद भी बढ़ जाता है इसका। तो अब हम इसको फिर से मिक्स कर देते हैं एंड मिक्स करने के बाद हम इसको एक सर्विंग बाउल में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। तो Dahi louki को मैंने एक सर्विंग बाउल में निकाल लिया है, गर्मा गर्म सर्व करने के लिए एकदम तैयार है। आप एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें, खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है ये Dahi louki और बहुत ही सिंपल तरीके से मैंने इसको बनाया है। I hope आपके लिए ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर बताएं। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ या अदर कोई एक और वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।